Hello students, welcome to my channel. और अब मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो सीरीज लेकर आ रहा हूं, जिसके अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्लास टेंथ बोर्ड को कैसे हम लोग एक्सेल कर सकते हैं, इसके अंदर कैसे हम लोग एक्सेल कर सकते हैं। टोटल मिला के इस वीडियो को मिला के पांच वीडियोस हैं। आने वाले चार वीडियोस के अंदर मैं मैथमेटिक्स, सोशल साइंस, साइंस और इंग्लिश के बारे में चर्चा करूंगा दोस्तों, कैसे हम लोग इन एग्जामिनेशंस के अंदर बहुत अच्छा कर सकते हैं। अभी हम लोगों के पास टोटल मिला के सिक्स मंथ्स है, तो सिक्स मंथ्स के अंदर भी हम लोग बहुत कुछ ऐसा कर सकते हैं जिससे 95 से ऊपर परसेंट ला सके। मैं आपको दोस्तों एक चीज बता देता हूं, क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के मार्क्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, बहुत जगह एज अ डॉक्यूमेंट वर्क करते हैं। अगर आप आईआईएम वगैरह में पढ़ते हैं तो भी टेंथ और ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट पूछी जाती है, खासकर आईआईएम अहमदाबाद में तो अगर आपके टेंथ में बहुत कम परसेंटेज है तो उसको कैंडिडेट को एलिमिनेट कर दिया जाता है लिस्ट से, चाहे उसके कैट में कितना भी अच्छा स्कोर है। So basically what I am trying to say is tenth board में परसेंटेज लाना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज आप इन वीडियोस को बहुत ध्यान से सुने कैसे आप ऐसा कर सकते हैं। Last year one of my students score 98.6%, 98.6% उसकी आई थी और मैंने वीडियो भी डाला था, स्नेहा दास जिनका नाम था। सो, क्या कर सकते हैं ऐसा जिससे आप भी 95 से ऊपर परसेंटेज ला सकते हैं, ये चीज हम लोग इस वीडियो सीरीज में डिस्कस करने वाले हैं। So the video series is how to prepare for class tenth exam, a series of tips and tricks by Prashant Jain sir, that is me. So एक और अनाउंसमेंट है आप लोगों के लिए दोस्तों, एक बुक uh, मैंने और मेरी को ऑथर मिस पूर्वा कुमरा जो मेरी कॉलीग भी हैं, उन्होंने लिखी है। ये बुक अमेजॉन पे अवेलेबल है। इस बुक के अंदर क्या है, इस बुक का टाइटल है climbing up the ladder, climbing up the ladder, और ये मेरी खुद की स्टोरी पे बेस्ड है, नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ क्लास की। आप लोग काफी ज्यादा पूछते मुझसे, सर आपने कैसे किया, मतलब कैसे मैनेज किया हर चीज को, स्कूल कैसे मैनेज किया, क्या स्ट्रेटेजी आपकी रहती थी। बेटा हर चीज इस बुक के अंदर लिखी हुई है। So please please go on Amazon and buy this book. इसका जो डिस्क्रिप्शन है दोस्तों वो आपको लिंक में मिल, मतलब इसका जो डिस्क्रिप्शन है वीडियो का, वहां पे इसका लिंक मिल जाएगा अमेजॉन के अंदर। आप अमेजॉन में डायरेक्टली जाके भी सर्च कर सकते हैं Climbing Up the Ladder. ये मेरी खुद की लिखी हुई बुक है, मेरी ही स्टोरी पर, जिसमें मैंने ये इन्यूमरेट किया है कि कैसे मैं आ, मतलब 42 रैंक लेकर आया और एक एवरेज स्टूडेंट से स्टार्ट हुआ था मैं, जब मैं नाइन्थ और टेंथ क्लास के अंदर एक एवरेज स्टूडेंट था, and how did I manage to go beyond the what many students think and get top 50 rank. So please go on Amazon and buy this book. So जल्दी जल्दी अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। क्या क्या सब्जेक्ट्स हम लोग कवर करने वाले हैं? Social science, English, Hindi, science and maths. Basically majority of the nation इन पांच सब्जेक्ट्स को ही पढ़ता है। तो इन पांचों सब्जेक्ट्स के अंदर दोस्तों बहुत सारी स्ट्रेटेजीज होती हैं जिससे नंबर लाए जा सकते हैं। बहुत सी छोटी छोटी चीजें होती है जो चीजें मिस करते हैं और वो इतनी छोटी है कि आप उसको आराम से मास्टर कर सकते हो, मगर फिर भी किसी ना किसी रीजन से वो मास्टर नहीं हो पाती है, जिस वजह से परफॉर्मेंस खराब हो जाती है बच्चों की। तो जानने की कोशिश करते हैं स्ट्रेटेजीज के अंदर हम लोग क्या क्या कवर करने वाले हैं दोस्तों।
सबसे पहले हम लोग स्ट्रेटेजी बनाएंगे लर्निंग एंड नोट्स मेकिंग। तो प्रिपरेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है, जैसे अगले छह महीने आप लोग पढ़ेंगे, अपना सिलेबस कंप्लीट करेंगे, उसके अंदर हम लोग क्या-क्या चीजों का ध्यान रखना चाहिए हमें, understanding complete syllabus and marks distribution. हम लोग हर एक सब्जेक्ट के अंदर क्या मार्क डिस्ट्रीब्यूशन होता है और उसका सिलेबस क्या है, किस किस चीज को ज्यादा वेटेज देना चाहिए, इसके बारे में भी पूरा डिस्कशन करेंगे। और किस तरह से नोट्स आप बना सकते हैं कि प्रिपरेशन लीव के वक्त आप उसको डिस्कस कर सकें। कहने का मतलब यह है कि दो पेपर्स के बीच में, जैसे खासकर cbse boards होता है उसमें काफी ज्यादा <laughs> गैप होता है, प्रिपरेशन लीव जिसको बोलते हैं, तो आपके इवेंचुअली नोट्स ऐसे बन जाने चाहिए हर एक सब्जेक्ट के जिनको आप प्रिपरेशन लीव के दौरान रिवाइज कर सको। तो वो चीज भी हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। Rule of three revision, three revision का एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल होता है जिसको हम लोग अपने आने वाले वीडियो में हर एक सब्जेक्ट के लिए डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। सो तीन रिवीजन क्यों जरूरी होते हैं और तीन रिवीजन की टाइमिंग्स क्या-क्या होनी चाहिए, ये सब चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे। Compulsory books for practice, revision and practice के अंदर हम लोग दोस्तों डिस्कस, डिस्कस कर रहे हैं कि कंपलसरी बुक्स हर एक सब्जेक्ट के लिए क्या-क्या हो सकती हैं और उनका नेचर क्या होना चाहिए और उनको कितना वेटेज देना चाहिए, ये सब चीजें हम लोग हर एक सब्जेक्ट की preperation strategy में डिस्कस करने वाले हैं। Testing, at least three full length test will full effort, मतलब आपको तीन रिवीजन करने हैं, हर एक रिवीजन के बाद एक मॉक टेस्ट देना होता है हर एक सब्जेक्ट का। इसका मतलब एक्चुअली आप बोर्ड एग्जामिनेशन जब दोगे ना, उससे पहले तीन बोर्ड एग्जाम आप दे चुके होंगे, और जब आप इस तरह की स्ट्रैटेजी बनाते हो कि आप बोर्ड एग्जामिनेशन से पहले तीन बोर्ड एग्जाम दे चुके हो, तो चौथे बोर्ड एग्जाम में आपकी परफॉर्मेंस अच्छी आना हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाता है। तो इस चीज का भी हम लोग को ध्यान रखना है, कैसे कैसे ये करेंगे ये भी हम लोग आने वाले सब्जेक्ट वाइज वीडियोस में डिस्कस करेंगे। एनालाइजिंग मिस्टेक्स, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, ठीक है। तो हर एक सब्जेक्ट के अंदर जब आप तीन बार बोर्ड एग्जामिनेशन दे चुके होंगे, उसके बाद आपकी कॉपी चेक होगी, कॉपी चेक करने के बाद आपको फीडबैक मिलेगा, उस फीडबैक के बेसिस पर आप अपनी मिस्टेक्स एनालाइज करेंगे। फर्स्ट पेपर में आपने एनालाइज की, उसको इंप्रूव किया सेकंड में, सेकंड में जो मिस्टेक्स की उसको थर्ड में इंप्रूव किया, थर्ड में जो मिस्टेक की उसको फाइनली आपने अपने बोर्ड एग्जामिनेशन में इंप्रूव किया, ताकि आपकी परसेंटेज मैक्सिमाइज हो सके। मेरा ये मानना होता है कि अगर आप तीन टेस्ट में, अगर तीन टेस्ट आप मॉक टेस्ट पहले देते हैं, उसके अंदर 90%, 91, 92 तक ऐसे स्कोर कर पाते हैं, तो आप इवेंचुअली 95 से ऊपर स्कोर कर पाएंगे। तो इस तरह से आपकी स्ट्रैटेजी दोस्तों होनी चाहिए। तो मेरे हिसाब से ये एक ब्रॉड गाइडलाइन थी जो मैं आने वाले वीडियो में कवर कर रहा हूं। अब नेक्स्ट वीडियोस के थ्रू मैं क्या करने वाला हूं, सब्जेक्ट वाइज ये स्ट्रैटेजी लेने वाला हूं दोस्तों। So please keep liking my videos. अगर आप लोगों को मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो please keep liking like this minion, और ये सिंसियर स्टूडेंट की तरह आप प्लीज मेरे चैनल को subscribe कीजिए and remember to hit the bell icon, क्योंकि जब आप बेल आइकन हिट करते हो तो आपको मेरे वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आते रहेंगे ताकि आपको कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगा। So please keep an eye on it and keep sharing my videos, keep liking, keep subscribing, वापस से बोल रहा हूं। और प्लीज मेरी जो बुक है Climbing Up the Ladder, उसको भी आप प्लीज खरीदिए। Thank you. कोई भी आपको क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं।